काफी लोग होते हैं जो की हेड कोल्ड और वार्म हार्ट होते हैं और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो हेड वार्म और कोल्ड हार्ट होते हैं हेड वार्म और कोल्ड हार्ट का मेरा क्या मतलब है यह वो लोग होते हैं जो हमेशा गरम मी में रहते हैं जो हमेशा गुस्से में रहते हैं, किसी की परवाह नहीं करते और उनका किसी से कोई लेना देना नहीं होता उनका काम है भी जब तक आप मेरे साथों काम करते हैं चलो तो उनका हार्ट बहुत थंडा होता है दूसरे लोग होते हैं जो की हार्ट से बहुत वार्म होते हैं बहुत ही डिस्पेक्टफुल होते हैं और जिनका सिर्थ हमेशा ठंडा रहता है सिर्थ ठंडा रहने का मतलब है जो गुस्से में नहीं आते जो तहिश में नहीं आते जो इंपल्सिव नहीं होते पर एक ही चीज़ को अराम से समझ के दूसरे को समझा के करते रहते हैं अगर हम ठंडे दिमाग और वाम हार्ट से काम करें तो हम ये वाली चीज़ आसपा स्प्रेट करेंगे और लोग हमें उतनी ही इज़त देंगे